A family member is the volunteering for the blood donation for a person with the RTA. Before giving blood transfusion, which of the following is not tested for? तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, तो which of the following not tested blood before blood transfusion, कौन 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 सा टेस्ट किया जाता है? तो बिफोर ब्लड ट्रांसफ्यूजन कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है? और यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है, बिफोर ट्रांसफ्यूजन कौन सा टेस्ट नहीं किया जाता है। तो सबसे, सबसे पहले हमें क्या, क्या, क्या याद रखना है, बिफोर ब्लड ट्रांसफ्यूजन कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है। तो बिफोर गिविंग ब्लड ट्रांसफ्यूजन कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है, before blood transfusion tested required, कौन कौन सा टेस्ट रिक्वायर्ड रहता है, tested required for minimum, minimum of following infection, following infection. तो यहाँ पे देखिए कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है, hepatitis B, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis C, H I V, H I V और सिफिलिस, सिफिलिस एंड मलेरिया, ये 5 टेस्ट किया जाता है, ये 5 टेस्ट किया जाता है। तो कौन सा टेस्ट नहीं किया जाता है, hepatitis A test before blood transfusion नहीं किया जाता है। तो आंसर क्या हो गया, सी। और सिक्सटी इयर्स, और sixty years old man present with two month of the history of the weakness and pallor per abdomen show moderate splenomegaly, peripheral blood smear show the 10 gram per decilitre haemoglobin, leukocytosis and platelet 3 lakh per cubic mm. Peripheral smear show the metamyelocyte, metamyelocyte 50%, promyeloblast 30%, myeloblast 45%. Which of the following is the diagnosis? तो यहाँ पे देखिए माइलोब्लास्ट है, माइलोब्लास्ट है, माइलोब्लास्ट है, हर जगह पे माइलोब्लास्ट है, मतलब क्या है, माइलोब्लास्ट ल्यूकीमिया है, माइलोसाइट ल्यूकीमिया है। कौन सा ल्यूकीमिया है, माइलॉइड ल्यूकीमिया, माइलॉइड ल्यूकीमिया। तो अब देखिए रूल आउट करते हैं, रूल आउट क्वेश्चन से ही करते हैं। तो रूल आउट से देखिए लिम्फोसाइट ल्यूकीमिया ऐसा ही रूल आउट हो जाएगा, लिम्फोसाइट ल्यूकीमिया रूल आउट हो जाएगा। अब देखिए ए एल एल मोस्ट कॉमन किस में होता है, सी ए एल एल याद रखिए। तो चाइल्ड में कॉमन कौन सा ल्यूकीमिया होता है, ए एल एल ल्यूकीमिया कॉमन होता है। सी ए एल एल याद रखिए, चाइल्ड में मोस्ट कॉमन कौन सा ल्यूकीमिया होता है, ए एल एल होता है। और चाइल्ड में होता है तो कितने एज में होता है, टू टू टेन ईयर में, टू टू टेन ईयर में कौन सा ल्यूकीमिया होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, A L L. C L L होने का चांसेस कितने उम्र में रहता है, twenty five to fifty years में commonly C L L leukaemia होता है। सी एम एल होने के कौन से एज में कॉमन होता है सी एम एल, तो देखिए सिक्सटी टू एट्टी ईयर्स में कॉमन होता है, सिक्सटी टू एट्टी ईयर्स में। ए एम एल, ए एम एल जो है सो फोर्टी टू सिक्सटी ईयर्स में कॉमन होता है, फोर्टी टू सिक्सटी ईयर्स में। यहाँ पे सिक्सटी ईयर्स है, तो सिक्सटी ईयर्स है, तो देखिए तो ये किसमें कॉमन है? सी एम एल में कॉमन है। तो एज फैक्टर के हिसाब से सी एम एल होना चाहिए। अब देखिए सी एम एल का क्लिनिकल फीचर क्या है, तो सी एम एल के डायग्नोसिस के लिए देखिए एक निमोनिक्स याद रखिए, प्लैब्स, प्लैब्स कह के निमोनिक्स याद रखिए। प्लैब्स एग्जाम भी है यूके के लिए। तो पी से क्या हो गया, पी से क्या हो गया? Philadelphia chromosome, Philadelphia chromosome, chromosome. अब फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम का लोकेशन कितना है? Translocation nine twenty two. L से क्या हो गया, यल से क्या हो गया? ल्यूकोसाइटोसिस, ल्यूकोसाइटोसिस, ल्यूकोसाइटोसिस। अब देखिए यल ए है, यल ए से क्या हो जाएगा? ल्यूकोसाइटोसिस, ल्यूको यल से ल्यूकोसाइटोसिस हो गया। यल से क्या हो जाएगा? यल ए से leucocyte, leucocyte alkaline phosphate, alkaline phosphate. देखिए leucocyte alkaline phosphate, leucocyte alkaline phosphate को क्या बोलते हैं? न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल अल्कलाइन फॉस्फेट। और न्यू, न्यू, क्या बोलता है? न्यूट्रोफिल अल्कलाइन फॉस्फेट क्या होता है? सी एम एल में लो होता है। पी एल ए बी से, बी से क्या हो गया? बेसोफिल। क्या हो गया? बेसोफिल। यस से क्या हो गया? एस्प्लीनोमेगाली, एस्प्लीनोमेगाली, एस्प्लीनोमेगाली हो गया। देखिए कौन सा? मैसिव एस्प्लीनोमेगाली। और मैसिव एस्प्लीनोमेगाली किस किस में दिखाई देता है? एक हो गया कालाजार, सेकंड क्या हो गया? सी एम एल, और थर्ड क्या हो गया? गौचर डिजीज, गौचर डिजीज। ये तीनों में मैसिव एस्प्लीनोमेगाली दिखाई देता है। यहाँ पे देखिए ल्यूकोसाइटोसिस है, एस्प्लीनोमेगाली है, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। A 60 years old man present with the complaint of the early satiety, progressive of the pallor and chronic abdominal pain for 6 months. Hemoglobin, uh, 10 gram percent and TLC show the basophil and platelet count 6 lakh, uh, cubic per mm. Bone marrow aspiration show the band cell myelocyte 50%, metamyelocyte 20%, mature blast cell 9%. Which of the following is the responsible for, uh, presentation? तो यहाँ पे देखिए क्या है, बेसोफिल प्रेजेंट था। यहाँ पे देखिए एज कितना है, 60 है, और यहाँ पे बेसोफिल प्रेजेंट है। और देखिए यहाँ पे 6 मंथ से है, जो 6 मंथ से जो सिम्टम्स दिखा रहा है 6 मंथ से, तो ये क्या आ गया, क्रोनिक कंडीशन, क्रोनिक कंडीशन है। और देखिए यहाँ पे हर जगह पे माइलोसाइट है, माइलोसाइट है, साइट है, तो ये क्या हो गया, माइलॉइड ल्यूकेमिया हो गया। क्या हो गया, माइलॉइड ल्यूकेमिया, माइलॉइड ल्यूकेमिया। तो यहाँ पे देखिए 60 भी कॉमन है, तो सी एम एल में, सी एम एल का कॉमन एज कितना है, 60 ईयर्स है, है ना। 60 ईयर्स में ज़्यादातर, अ, कॉमन कौन सा ल्यूकेमिया होता है, सी एम एल होता है। और सी एम एल का देखिए ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, imatinib, drug of choice imatinib, imatinib. अब देखिए इमिटिनाब इफ रेसिस्ट हो जाएगा, इमिटिनाब if resist, resist हो जाएगा रेसिस्ट हो जाएगा। तो कौन सा ड्रग प्रीफर करेंगे? बोसुटिनिब, बोसुटिनिब, बोसुटिनिब प्रीफर करेंगे। और देखिए सी एम एल का ट्रांसलोकेशन कितना था? Nine is to twenty two. Answer क्या हो जाएगा? B. In a patient with the myeloma defining the event the next investigation to be the done for the diagnosis. तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, देखिए नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन, नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन क्या किया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले देखिए मल्टीपल माइलोमा के लिए, मल्टीपल माइलोमा के लिए क्लासिकल फीचर एक निमोनिक्स है, क्या है? क्रैब्स। क्या है? CRAB, C R A B, C R A B. C से क्या हो गया? Calcaemia, calcium, calcium increase. R से renal failure, renal failure. A से क्या हो गया? एनीमिया। बी से क्या हो गया? Bone lytic lesion, lytic lesion. देखिए if investigation of choice multiple myelo, myeloma का आ, पूछा होता तो क्या होता? Bone marrow biopsy, bone marrow biopsy. यहाँ पे क्या बोला है? नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन। तो देखिए if bone lytic lesion one और वन और more, more osteolytic, osteolytic bone lesion present रहेगा तो वन और मोन more osteolytic bone bone lesion present and their extent, and their extent देखने के लिए आ, क्या कौन इन्वेस्टिगेशन करेंगे? तो पेट सीटी, पेट सीटी रिकमेंड करेंगे, रिकमेंड करेंगे। देखिए ओस्टियोलाइटिक लीजन के एक्सटेंट देखने के लिए या ज़्यादा वन और मोर ओस्टियोलाइटिक लीजन उसके लिए कौन सा इन्वेस्टिगेशन करेंगे? पेट सीटी करेंगे। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ए। एक और, एक और एमसीक्यू पॉइंट याद रखिए, beta two microglobulin level, microglobulin level multiple myeloma में, मल्टीपल माइलोमा में बीटा टू माइक्रोग्लोबुलिन लेवल जो किया जाता है किसके लिए किया जाता है? तो best test for the best test for prognosis, prognosis of multiple myeloma के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? Beta two microglobulin. A one-year-old boy fall down while playing with the, his sister and develop his the big swelling on the left knee joint. Which of the following is the possible etiology of this presentation? तो यहाँ पे क्या बोल रहा है? नी स्वेलिंग बोल रहा है, नी स्वेलिंग क्या बोला है यहाँ पे? है भी पिक्चर में भी देखिए क्या है ये, नी स्वेलिंग, नी स्वेलिंग। देखिए नी स्वेलिंग कॉमन फीचर किसका है? कॉमन फीचर देखिए यहाँ फैमिली हिस्ट्री भी प्रेजेंट है, फैमिली हिस्ट्री भी पॉजिटिव है, क्या है? फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव है। तो कॉमन फीचर अब इफ फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव रहेगा तो कॉम, कॉमन फीचर किसका है? हेमोफीलिया, हेमोफीलिया ए का। नी स्वेलिंग और जॉइंट स्वेलिंग कॉमन फीचर किसका है? हेमोफीलिया ए का। हेमोफीलिया क्यों होता है? Due to the, due to the factor deficiency eight के कारण, फैक्टर डिफिशियंसी एट के कारण होता है। और देखिए जो हेमोफीलिया है वो क्या है? एक्स लिंकेड रिसेसिव है। क्या है? X linked recessive.
रिसेसिव। तो ये कॉमन किसमें इफेक्ट करता है? बॉय में करता है, इफेक्टेड बॉय में। तो यहाँ पे देखिए बॉय भी है नहीं। और देखिए अर्लीस्ट क्लिनिकल फीचर क्या होता है? Earliest clinical feature, earliest clinical feature haemophilia A का क्या होता है? Excessive circumcision bleeding, excessive circumcision bleeding. और देखिए यूजुअली, यूजुअली एट वन ईयर में, वन ईयर में बायलैटरल, बायलैटरल हेमोएथ्रोसिस होता है, हेमोएथ्रोसिस, एथ्रोसिस ये कॉमन सिम्टम्स है, मोस्ट कॉमन वन ईयर में। तो देखिए हेमो मीन्स क्या होता है? ब्लीडिंग, और एर्थ्रोसिस मीन्स क्या होता है? जॉइंट। तो क्या हो गया? जॉइंट ब्लीडिंग। तो जॉइंट ब्लीडिंग किस में दिखाया जाता है कॉमन? हेमोफीलिया ए में। और देखिए फैमिली हिस्ट्री भी पॉजिटिव रहता है, family history positive, family history positive रहता है। और इसमें इंट्राक्रैनियल प्रेशर हाई होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, हाई रिस्क हो रहता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, वन ईयर में जॉइंट स्वेलिंग हो रहा है, फैमिली हिस्ट्री पॉजिटिव है और नी स्वेलिंग है, तो डायग्नोसिस क्या हो गया? हेमोफीलिया ए। हेमोफीलिया किसके डिफिशियंसी के कारण होता है? फैक्टर एट के डिफिशियंसी के कारण। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी। और देखिए फैक्टर नाइन डिफिशियंसी के कारण कौन सा हेमोफीलिया होता है? Haemophilia B, haemophilia B. अब फैक्टर इलेवन डिफिशियंसी के कारण कौन सा हेमोफीलिया होता है? Haemophilia C, haemophilia C. Haemophilia B का also known as, also called as Christmas, Christmas disease, also called hemophilia B, also called as the Christmas disease. A young girl present with the continuous menstrual bleeding for 10 days on the first ever means at the onset of the menarche. Which of the test be done in this case of the evaluation? तो यहाँ पे क्या बोला है? Menstruation bleeding more than ten days. तो मोर देन टेन डे ब्लीडिंग हुआ तो उसको क्या बोलते हैं? मेनोरेजिया, मेनोरेजिया। और मेनोरेजिया किस, किस कौन कौन से डिजीज में देखता है? तो menorrhagia seen in the, menorrhagia seen in the Bernard, कौन से syndrome? Bernard Soulier syndrome, Bernard syndrome. Second Glanzmann syndrome, Glanzmann thrombo, thrombo asthenia, thromboasthenia.
देखिए मेनोरेजिया का कारण कौन सा? बर्नार्ड सिंड्रोम और ग्लेंजमैन सिंड्रोम में दिखाई देता है। अब देखिए जो बर्नार्ड सिंड्रोम और ग्लेंजमैन सिंड्रोम के लिए ये दोनों सिंड्रोम आइडेंटिफाई करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? कौन सा टेस्ट किया जाता है? Platelet function, platelet functional analyser 100 test, platelet functional analyser 100 test. तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। यहाँ पे देखिए ग्लेंजमैन, ग्लेंजमैन सिंड्रोम कौन से रिसेप्टर में डिफेक्ट के कारण होता है? तो G P two A three A receptor, three A receptor में डिफेक्ट के कारण होता है। और देखिए बर्नार्ड सिंड्रोम जो है ये कौन से रिसेप्टर में डिफेक्ट के कारण होता है? तो देखिए defect in G P one B nine and five complex या रिसेप्टर में डिफेक्ट के कारण बर्नार्ड सिंड्रोम होता है। और 3 years old child suffering from the progressive anaemia on examination splenohepatomegaly is noted and malar prominence, eminence prominence peripheral smear is show the here. The clinical diagnosis क्या है? क्लिनिकल डायग्नोसिस क्या है? तो ये देखिए ये सबसे पहले क्या है? टारगेट सेल है। क्या है? Target cell. यहाँ पे क्लिनिक, क्लिनिकल फीचर में क्या दिखा रहा है? Anaemia, splenohepatomegaly, spleno hepatomegaly, hepatomegaly और चिपमुक फेस, चिपमुक फेसिस, चिपमुक फेसिस बोलिए या मलार, मलार इमिनेंस प्रोमिनेंस बोलिए, ये तीनों किसका फीचर है? थैलेसमिया का, थैलेसमिया का। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ये देखिए कौन सा एनीमिया होता है? हेमोलाइटिक एनीमिया होता है, हेमोलाइटिक एनीमिया नहीं। और देखिए स्प्लीनोमेगाली क्यों होता है? स्प्लीनोमेगाली मीन्स क्या हुआ? स्प्लीनोमेगाली मीन्स क्या हुआ? Is evidence of, evidence of extra medullary haematopoiesis हो रहा है, एक्स्ट्रा मेडुलरी हेमाटोपोइसिस, हेमाटोपोइसिस। और देखिए चिम्पुक फेस मीन्स क्या हुआ? मतलब चिम्पुक फेस होने का मतलब chipmunk face due to the, due to the bone marrow expansion, bone marrow expansion हो रहा है, उसके कारण चिम्पुक जैसा फेस दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आंसर ए होगा। Amyloid protein deposit is seen in the patient undergo the recurrent hemodialysis is. तो यहाँ पर देखिए एमोलाइड, कौन सा एमोलाइड प्रोटीन डिपॉजिट हो जाता है, कौन सा एमोलाइड प्रोटीन डिपॉजिट हो जाता है पेशेंट में जो अंडरगो the recurrent हेमोडायलिसिस? तो A beta two, A beta two protein, amyloid beta two protein goes recurrent हेमोडा-, hemo, goes recurrent हेमोडायलिसिस। ये A beta two protein deposit हो जाता है ना, तो ये तब रिकरेंट हेमो, हेमो मतलब हेमोडायलिसिस करना पड़ता है। देखिए ए बीटा है जो ये किस में दिखाई देता है, एमोलाइड बीटा प्रोटीन किस में दिखाई देता है, किस में दिखाई देता है, एल्जाइमर डिजीज में, एल्जाइमर डिजीज में। देखिए amyloid calcium, amyloid calcium protein किस में दिखाई देता है, medullary, medullary carcinoma of thyroid में। किस में दिखाई देता है, एक amyloid calcium protein medullary carcinoma of thyroid में। देखिए amyloid light chain, amyloid light chain किस में दिखाई देता है, मल्टीपल माइलोमा में, मल्टीपल माइलोमा में। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, B. A young woman is having recurrent headache and a visual blurring episode. Work up show the grossly elevated platelet count with the normal WBC, RBC count and possible diagnosis. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बोल रहा है, प्लेटलेट इंक्रीज है और नॉर्मल WBC और RBC है। तो देखिए पॉलीसाइथीमिया वेरा में क्या होता है, पॉलीसाइथीमिया वेरा में RBC and WBC दोनों राइज होता है, तो ये ऑफ आंसर नहीं होगा। बाकी अब, अब कौन सा रह गया, CML में। तो देखिए CML में क्या होता है, CML में neutrophil alkaline phosphatase NAP, neutrophil alkaline phosphate क्या था, लो था, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि न्यूट्रोफिल अल्कलाइन फॉस्फेट लो यहाँ पे नहीं है ना, बेसोफिल प्रेजेंट है नहीं, यहाँ पे यंग वुमेन बोल रहा है, तो CML कितने एज में कॉमन होता है, सिक्सटी ईयर्स एबव एज में कॉमन होता है। देखिए अब क्या रह गया, माइलोफाइब्रोसिस। माइलोफाइब्रोसिस में क्या होता है, पैनसाइटोपेनिया, पैनसाइटोपेनिया। अब पैनसाइटोपेनिया में क्या होता है, platelet, platelet, WBC, RBC तीनों क्या होता है, लो होता है। प्लेटलेट भी लो होता है, WBC भी लो होता है, RBC भी लो होता है, तो ये भी नहीं होगा। तो बाकी कौन सा रह गया, एसेंशियल थ्रोम्बोसाइटोसिस। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। तो एसेंशियल थ्रोम्बोसाइटिस, थ्रोम्बोसाइटोसिस में क्या होता है, platelet count, platelet count high हो रहता है, हाई, और associated with, associated with JAK two mutation, JAK two mutation. तो यहाँ पे answer C. 50 years old patient present with the gingival bleeding and recurrent infection. Per abdominal examination show the hepatosplenomegaly on peripheral smear large blast with the distorted NC ratio were noted and 70% well, 70% cell were found to the MPO positive. What is the diagnosis? तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हर जगह पे ये ल्यूकीमिया का क्वेश्चन है, ये इतना तो हमको ऑप्शन से ही पता चल जाता है। तो यहाँ पे देखिए 50 ईयर्स है, तो 50 ईयर्स कॉमनली कौन से ल्यूकी-, देखिए यहाँ पे C M L common in sixty to eighty years, sixty to eighty years, A M L common, common in forty to sixty years, A L L common in two to ten years, two to ten years, क्योंकि बच्चा में कॉमन होता है, तो सी से याद रखिए, सी से क्या हो गया child. C L L common in twenty five to fifty years. यहाँ पे देखिए एम पी ओ पॉजिटिव है, एम पी, एम से क्या हो गया माइलोब्लास्ट हो गया, तो माइलोब्लास्ट हो गया तो यल वाला ऐसा ही कैंसिल हो गया, ल्यूकेमिया कैंसिल हो गया। अब देखिए सी एम एल और ए एम एल में कौन सा कॉमन है, तो देखिए C M L, C M L में sixty to eighty years common age है और ए एम एल में क्या है फोर्टी टू सिक्सटी ईयर्स है। एक ऐसे रूल आउट करेंगे तो इससे क्या होगा, बी आंसर होगा। और बी आंसर है कि नहीं ये डायग्नोसिस करने के लिए देखिए ए एम एल का डायग्नोसिस करने के लिए more than, more than thirty percent या more than thirty percent M P O positive, M P O positive, M P O positive immature, immature cell present रहेगा तो डायग्नोसिस क्या होगा, ए एम एल होगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि यहाँ पे more, more than thirty percent है, कितना दिया यहाँ पे सेवेंटी परसेंट है, तो seventy percent cell were found, found to be the M P O positive, मतलब seventy percent immature cell positive है, तो आंसर ए एम एल हो जाएगा। एक और देखिए सी एम एल में क्या था, मैसिव स्प्लीनोमेगाली था, मैसिव स्प्लीनोमेगाली, तो मैसिव स्प्लीनोमेगाली पे यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला, हेपेटो स्प्लीनोमेगाली नहीं, हेपेटो स्प्लीनोमेगाली, तो यहाँ ये रूल आउट हो गया, C M L rule out हो गया, क्योंकि मैसिव स्प्लीनोमेगाली क्वेश्चन में नहीं दिया है। अब देखिए सी एल एल में, सी एल एल में, C L L, C L L present with, present with cervical, cervical lymphadenopathy, lymphadenopathy with acute haemolytic anaemia, acute haemolytic anaemia, haemolytic anaemia. तो देखिए यहाँ सर्वाइकल लिम्फेडिनोपैथी भी नहीं क्लू दिया है। देखिए अब सी एल एल कॉल में देखिए, कॉल मीन्स क्या हो गया, A L L common in child. तो देखिए C L, C L, sorry, A L L में, A L L present with the lymph, hepatosplenomegaly, hepatosplenomegaly, hepatosplenomegaly with lymphoblast, lymphoblast with T D T, T D T positive. T D T means क्या होता है, D sorry terminal deoxynucleotidyl transferase. T D T means क्या होता है, टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइडल ट्रांसफेरेज, तो ये पॉजिटिव रहना चाहिए। तो A L L present with hepatosplenomegaly, lymphoblast और टी डी टी पॉजिटिव, और A M L, A M L present with hepatosplenomegaly, तो डायग्नोसिस क्या हो गया, ए एम एल हो जाएगा, तो आंसर बी।